नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं ज्योत्सना पाटनी, मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी वैभव भोला। वैभव, अगले साल इंग्लैंड और इंडिया का टूर्नामेंट हमें देखने को मिलेगा, लेकिन उससे पहले जो इंग्लैंड के पूर्व कप्तान ऐसी बातें करते हैं तो बड़ा चौंकाती हैं। उन्होंने ये बोला है कि Australia के साथ जो हमारी Test series हो रही है हम चार शून्य से हारेंगे।
शून्य चार से, शून्य चार से।
शून्य चार। अच्छा देखिए, मेरी देशभक्ति इतनी है <laughs> मैंने हार में भी चार लगा दिया।
<laughs>
शून्य चार से हारेंगे।
देखिए, जब इंडियन टीम Australia पहुंची थी ना, उससे पहले Michael Vaughan ने एक माइंड गेम खेलना शुरू कर दिया था। क्योंकि हमने देखा है कि भले ही जब आप Australia में जाते हैं ना, तो जो इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर हैं वो भी थोड़ा सा आपके ऊपर कोशिश करते हैं कि आपके ऊपर दबाव बनाए।
दबाव बनाना।
उन्होंने ये प्रिडिक्ट किया था कि भारतीय टीम तीनों सीरीज हारेगी, मतलब तीनों फॉर्मेट में भारतीय टीम को हार मिलेगी, भारतीय टीम ओडीआई भी हारेगी, टी ट्वेंटी भी हारेगी और उस पर Test series भी हारेगी।
टी ट्वेंटी भी हारेगी,
लेकिन भारत ने ओडीआई भले हारे लेकिन टी ट्वेंटी सीरीज जीती, तो वहां पर एक पहला तो जवाब मिल चुका है Michael Vaughan को कि देखिए ऐसा नहीं है, अभी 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 जो स्कोर है वो एक एक चल रहा है, अभी दो शून्य नहीं हुआ है।
जीती
उन्होंने पूरा ही प्रिडिक्ट किया था कि भारतीय टीम तीन शून्य से, मतलब वाई ओडीआई भी हारेंगे, टी ट्वेंटी और Test series तीन शून्य से हारेंगे, लेकिन अभी फिलहाल स्कोर एक एक पे है।
सारे, हाँ, सारे फॉर्मेट हारेगी।
अब हम यहाँ बात करते हैं Test series की। दो दिन में Test series आपकी शुरू होनी है, चौदह तारीख हो चुकी है, सत्रह तारीख को पहला मैच खेला जाना है, तो मतलब आपके पास ज़्यादा समय अब है नहीं। उससे ठीक पहले उन्होंने क्लियर किया है कि भारतीय टीम ये सीरीज शून्य चार से हारने वाली है।
नहीं, ये सब ठीक है, लेकिन ये किस बिना पे उन्होंने ये बातें कही हैं और आप क्या इससे इत्तेफाक रखते हैं कुछ हद तक भी?
जी शून्य चार की अगर हम बात करें, शून्य चार से तो मैं बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं रखता, क्योंकि जिस तरीके से इंडियन टीम का परफॉर्मेंस हमने पिछले कुछ सालों में हमें देखने को मिला है, तो ये तो कहना बहुत ही जल्दबाजी होगी, अब थोड़ी सी नासमझी होगी कि आप सीधा बोलते हैं कि शून्य चार से इंडियन टीम हारने वाली है। देखिए, ये कोई पीछे की टीम नहीं है कि अगर हम बात करें दस साल पुरानी टीम हो, पंद्रह साल पुरानी टीम हो, ये विराट कोहली की टीम है। इन्होंने पिछले दौरे पे Australia को Australia में हराया दो एक से। अब वो ऑस्ट्रेलियन टीम में कौन कौन खिलाड़ी थे या नहीं थे, ये उनकी प्रॉब्लम है, ये हमारी प्रॉब्लम नहीं है। हम तो Australia गए, Australia को हम हरा कर आए।
फाइनल आउटपुट,
आप जब साउथ अफ्रीका गए, वहां पर भी आपने जो सीरीज थी दो एक से आपने सीरीज गंवा दी, लेकिन आपने वहां पे एक Test मैच जरूर जीता।
एक मैच जीता।
थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि शून्य चार तो कहना ये थोड़ा सा जल्दबाजी उनका रहा। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर हम बात करें इस सीरीज में ऑस्ट्रेलियन टीम को एडवांटेज तो ज़रूर है, लेकिन अब वो धीरे धीरे ना ऑस्ट्रेलियन टीम की परेशानियां भी बढ़ती जा रही हैं। अभी तक उनकी टीम से ओपनिंग कौन करने वाला है ये भी आपको क्लियर नहीं है कि कौन, डेविड वार्नर है नहीं, अब आप ट्रेविस हेड को कराएंगे या कौन ओपनर उनके दो रहने वाले हैं, ये भी क्लैरिटी नहीं।
डेविड वार्नर पे भी कुछ अपडेट नहीं है।
तो ऑस्ट्रेलियन टीम के लिए भी जो परेशानी है वो धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। और मिचेल स्टार्क जो उनके मेन तेज गेंदबाज हैं जोश हेजलवुड के साथ, वो इस समय थोड़ी उनके परिवार में कुछ प्रॉब्लम चल रही है, कुछ बीमारी उनके परिवार में है, तो वो उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा तनाव में इस समय है। तो ऐसा नहीं हम कह सकते कि भारतीय टीम भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर रहने वाली है। देखिए, पिछले दौरे पे हमने देखा था पुजारा ने बहुत रन बनाए थे, विराट कोहली ने भी शतक जमाए थे, और अब हमें ये देखना है मयंक अग्रवाल जिनका डेब्यू हुआ था Australia में, वो भी कैसा परफॉर्म करते हैं।
वो कैसा परफॉर्म करते हैं?
तो भारतीय टीम कमजोर बिल्कुल नहीं है।
कमजोर नहीं है, लेकिन कुछ वीकनेसेस जरूर हैं।
हाँ,
एक मुझे ऐसा लगता है ओपनिंग का जैसा हम लोग जिक्र कर रहे थे, उसके बाद विराट कोहली नहीं रहेंगे दूसरे मैच से।
ओपनिंग ओपनिंग सबसे पहले आप ओपनिंग की जिक्र होना चाहिए। वो तीसरे टेस्ट तो विराट कोहली को, लेकिन अगर जा रहे हैं वो, अगर आप पहला टेस्ट मैच हार गए और विराट कोहली ने उसमें कुछ नहीं किया, तो फिर जो Michael Vaughan ने बोला ना, फिर ये जरूर हो सकता है।
हाँ हाँ अच्छा,
अगर इंडियन टीम चाहती है कि Australia में इस Test series में आप मोमेंटम बनाए, तो विराट कोहली को उस जो पहला टेस्ट में जितवाना, विराट को शतक बनाकर जाना होगा, जिससे Australia के ऊपर आप एक दबाव छोड़ के जाएं, उनके गेंदबाजों को तोड़ के जाएं।
पहला टेस्ट मैच है वो जीतना पड़ेगा, मेंटल प्रेशर आए।
क्योंकि देखिए अगर उनके गेंदबाज पहले टेस्ट मैच में आपको मतलब विराट कोहली को भी जल्दी आउट करते थे दोनों पारी में,
ईशांत शर्मा भी नहीं है, वो भी एक वीकनेस
उस पर भी हम जरूर बात करेंगे। देखिए अगर विराट कोहली को आपने दोनों पारियों में जल्दी आउट कर दिया, आपने उनको रन नहीं बनाने दिए, तो उससे ये होगा कि देखिए हमने आपके बस बेस्ट बैट्समैन को नीचे लगा दिया, नीचे लगा दिया, उसके बाद फिर कौन है, उसके बाद तो जब बेस्ट बेस्ट को आप इतनी इजीली आउट कर सकते हो, तो फिर जो बाकी बल्लेबाज है उनको आउट करना तो आपके लिए आसान होगा।
आउट हाँ आसान होगा, लेकिन इंडियन प्लेयर्स की एक चीज जो मुझे बहुत अच्छी लगती है वैभव, कोई भी खिलाड़ी कभी भी चौंका देता है अपनी परफॉर्मेंस से,
नहीं, बिल्कुल चौंका देते हैं और आपको ये इम्पैक्ट छोड़ना होगा, क्योंकि अगर विराट कोहली ऊपर से रन बना देंगे, पुजारा रन बना देंगे, मयंक अग्रवाल, शुरुआत में अगर आप रन बना दोगे ना, तो फिर जो Australia के गेंदबाज हैं उनका जो कॉन्फिडेंस होगा वो धीरे धीरे कम होता जाएगा। तो इसलिए मेरा मानना है कि जो पहला टेस्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और पहले टेस्ट में मैं विराट कोहली से बिल्कुल एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि देखिए वो जा रहे हैं और वे ज़रूर चाहेंगे कि वो उन्हें Australia में खेलना बहुत पसंद है। अगर ये रीज़न नहीं होता जो पैटर्निटी लीव पे जा रहे हैं, इसके अलावा मुझे लगता कि शायद थोड़ी बहुत चोट के साथ भी वो खेलते, वो Australia हमेशा खेलते हैं।
वो नहीं जाते।
तो अगर आपको Australia को तोड़ना है पहले मैच में, आप भले जीते चले, ठीक है आप जीते भी ना, लेकिन आपको उनके गेंदबाजों को नीचे लगाना होगा।
और पता नहीं मेरी गट फीलिंग ये कहती है, हालांकि cricket में मेरी गट फीलिंग काम करती है नहीं करती है मुझे मालूम नहीं, लेकिन मेरी गट फीलिंग ये कहती है वैभव कि आ, कुछ अच्छा हमें आ, पहले टेस्ट मैच में ज़रूर देखने को मिलेगा, खासकर विराट के बल्ले से। याद है हम पिछली बार जब शतक की उम्मीद कर रहे थे उनसे, तो निराश, शतक नहीं मारा लेकिन निराश भी नहीं किया।
85 बनाया था उन्होंने, मुझे मैंने बोला आपको 85 बनाया उन्होंने।
हाँ 85 बनाया है।
मैं बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। देखिए मैं पिछले ना काफ़ी सालों से जितना भी cricket देख रहा हूँ, मैं टेस्ट cricket जब भी Australia में होता है ना, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता हूँ देखने के लिए। लेकिन काफ़ी हद तक जो खिलाड़ी रहते हैं ये थोड़ा निराश ही करते हैं।
हाँ मतलब आप ये कह रहे हैं कि मैं उम्मीदें ना बांधूं।
विराट कोहली ने चौदह नहीं नहीं विराट कोहली के जब से कप्तान विराट कोहली बने तो दो हज़ार चौदह पंद्रह में हमने देखा विराट कोहली ने चार शतक जड़े उस दौरे पे, पिछले दौरे पे भी विराट कोहली ने रन बनाए, चेतेश्वर पुजारा ने भी रन बनाए। लेकिन इनके अलावा भी मैं चाहता हूँ, देखिए समय आ चुका है, चाहे अजिंक्य रहाणे हो, मयंक अग्रवाल हो, आप शुभमन गिल को खिलाएं, पृथ्वी शॉ को खिलाएं या के एल राहुल को खिलाएं, इनको भी सामने से ना बड़े रन बनाने होंगे। आप सिर्फ सीरीज विराट कोहली और चेतेश्वर पुजारा के दम पे नहीं जीतेंगे कि सिर्फ इन ये रन बनाए और हम हम कुछ ना करें।
नहीं जीत सकते।
आपको ओपनिंग में भी ना एक सौ रन बनाने वाला चाहिए, जिस तरीके से वीरेंद्र सहवाग आके आपको सौ रन बना के देते रहे Australia में।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो इंपॉर्टेंट सीरीज रहने वाली है। Michael Vaughan थोड़ा सा जल्दबाजी कर देते हैं, कई बार वो ऐसे बयान दे देते हैं।
हम्म। हो सकता है कि जो अगले साल हमें दोनों देशों के बीच टूर्नामेंट खेलने को मिलेगा, देखने को मिलेगा।
नहीं, वो तो 0-4 से इंग्लैंड हारेगी, भारत में होना ना वो तो।
हाँ हाँ हाँ, मुझे लग रहा है उन्होंने गलत प्रिडिक्शन कर दिया है।
हाँ वो तो
इंग्लैंड के लिए जो प्रिडिक्शन उन्हें अगले साल करना था वो इस बार ही Australia के लिए India के खिलाफ कर चुके हैं।
0-4 से वो तो आप मान के चलिए कि India में होने वाला है।
हाँ
और जब India में सीरीज होती है, देखिए चेन्नई और अहमदाबाद में Test मैचेस होने वाले हैं, तो चेन्नई और अहमदाबाद में जब Test मैचेस होंगे, स्पिन फ्रेंडली विकेट्स बनेंगी, आपके रविंद्र जडेजा, आर अश्विन, तो फिर इंग्लैंड के बल्लेबाज तो नहीं खड़े हो पाएंगे।
हाँ। अब तो बिल्कुल जैसा वैभव कह रहे हैं, प्रिडिक्शन उल्टा हो गया है। Australia के खिलाफ नहीं, इंग्लैंड के खिलाफ अपनी टीम की हार की शायद घोषणा उन्होंने कर दी है।
प्रेडिक्शन उल्टा हो गया। और Michael Vaughan को अब जो गलत साबित करना है ना, वो भारतीय बल्लेबाजों को साबित करना है, क्योंकि गेंदबाजों से तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके जो गेंदबाज हैं उनमें 20 विकेट लेने की क्षमता है, लेकिन क्या आपकी टीम में 400 रन बनाने की क्षमता है, ये हमें देखना है।
बिल्कुल। बिल्कुल। और जैसा कि टीम इंडिया की बात करें, मुझे लगता है कि अच्छे नोट पे ये साल ख़त्म करेगी, ना सिर्फ टीम इंडिया बल्कि टीम के कप्तान भी, क्योंकि उनके साल की शुरुआत बहुत अच्छे नोट पे हो रही है, तो ख़त्म भी वो अच्छे शतक, हाँ, शतक के साथ करना चाहेंगे।
दो Test मैचेस हैं आपके पास।
बहरहाल हम लोग भी अपने इस चंक की जो शुरुआत है बहुत अच्छे नोट पे कर चुके हैं। वैभव मेरे साथ थे और बहुत सारे इनसाइड इन्फॉर्मेशन आपके लिए लेकर आए थे। ख़त्म भी हम अच्छे नोट के साथ कर रहे हैं कि हम आपसे लगातार मिलेंगे, आप देखते रहिए। फिलहाल बहुत शुक्रिया।